हेलो दोस्तों, knowledge hub में आपका स्वागत है और आज का नॉलेज है ISRO. ISRO के बारे में हम चर्चा करेंगे। अगर ISRO का पूरा नाम जाना जाए तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और हिंदी में इसका नाम है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। अगर इसकी स्थापना की बात की जाए तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, सैंतालीस नहीं उन्नीस सौ उनहत्तर, क्योंकि ये फ्लो फ्लो में निकल जाता है कितने लोगों को, तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को स्थापना हुआ था और इसका मुख्यालय बेंगलोर में है। इसमें करीबन सत्रह हज़ार कर्मचारी कार्य करते हैं। कुछ जूनियर है, कुछ सीनियर है, कुछ विज्ञानी के तौर पर भी है। यह भारत का राष्ट्रीय अंतरिक्ष संस्थान संस्थान है। आखिर आप लोग को मन में आता होगा कि ISRO को तैयार करने के लिए क्या ज़रूरत पड़ी, तो इसके इतिहास थोड़ा सा जानते हैं। भारत और चाइना के बीच रेशम मार्ग रेशम मार्ग द्वारा वस्तुओं का आदान प्रदान हुआ करता था। उस समय टीपू सुल्तान द्वारा मैसूर में युद्ध किया गया, मैसूर पे युद्ध युद्ध हुआ था अंग्रेज़ों को भगाने के लिए। उस युद्ध में टीपू सुल्तान ने रॉकेट का प्रयोग किया था और वहीं पर एक अंग्रेज़ ने ये युद्ध देख रहा था, उसने रॉकेट को देखने पर उसने प्रसन्न हुआ और उस में यह रॉकेट का प्रयोग किया।
अठारह सौ चार।
रॉकेट का वो यह सोचकर प्रयोग किया गया था कि आतिशबाजी के लिए, जैसे विवाह शादी में आप देखते हो कि पटाखा छोड़ता है ऊपर की तरफ, उसी तरह से रॉकेट का प्रयोग किया गया था। लेकिन 1960-70 के समय डॉक्टर विक्रम साराभाई को, भाई भाई नाम ही है, डॉक्टर विक्रम साराभाई ने भारतीय अंतरिक्ष भारतीय अंतरिक्ष का जनक कहलाते हैं, क्योंकि जनक कहलाने के कारण ये है कि वो बहुत काफ़ी इसमें कार्य किया है, योगदान दिए हैं। आपको ये पता हो होना चाहिए कि ये कार्य किस तौर पर कार्य करता है। यह भारत के लिए अंतरिक्ष संबंधित तकनीक उपलब्ध करवाता है और ये जो रॉकेट छोड़ा जाता है वो समुद्री तट से छोड़ा जाता है। समुद्री तट की अगर बात की जाए तो भारत में जहाँ पर समुद्र तट होगा वहीं से छोड़ा जाता है। सतीश धवन और श्रीहरिकोटा भारत के दो बंदरगाह है, वहीं से भारत वहीं से ISRO का रॉकेट लॉन्च किया जाता है। आपको ये पता होगा कि ISRO रॉकेट लॉन्च समुद्री तट या बंदरगाह के पास से क्यों किया जाता है, क्योंकि वहाँ पर आसपास में कोई ऐसा खतरा ना हो, क्योंकि आसपास में जल प्राप्त रहता है। वर्तमान में अगर बात की जाए तो 104 उपग्रह का परीक्षण किया जा चुका है। ISRO अगर ISRO द्वारा छोड़ा गया उपग्रहों के नाम जाना जाए तो इसकी सूची है। इकतीस मई उन्नीस सौ इक्यासी में एस एल वी थ्री छोड़ा गया था और 20 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे में और एक बारह अगस्त उन्नीस सौ इक्कीस में G S L V F ten ये मिसाइल लॉन्च किया गया था। और I hope आप लोग इस वीडियो को सपोर्ट करेंगे।